Hello my dear students, welcome to Advait Education. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग घर में बढ़िया होंगे। तो चलिए, आप सभी ने यदि मेरे लास्ट वीडियो लेक्चर्स देख लिए हैं तो आज हम आगे की ओर बढ़ते हैं। जिन्होंने नहीं देखा है तो प्लीज जल्दी से जाइए और देखिए, ठीक है। हमने लास्ट लेक्चर में quick revision of unit and measurement किया है। उसके बाद आज हम कुछ Previous Year Questions जो पूछे जा चुके हैं पुराने SSC के पेपर्स में, उनके बारे में हम डिस्कशन करते हैं कि मैम यूनिट एंड मेजरमेंट से कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये हम देख लेते हैं, एक ओवरव्यू ले लेते हैं। तो चलिए उन सारे क्वेश्चंस के बारे में हम डिस्कशन शुरू करते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन किस तरीके के यूनिट एंड मेजरमेंट के क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में आए हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये पेश है, क्वेश्चन नंबर वन क्या है? Which of the following is not a vector quantity. निम्न में से कौन सी एक सदिश राशि का उदाहरण नहीं है? देखो क्वेश्चन को ऐसे घुमा दिया गया है, डायरेक्टली भी तो बोल सकता था कि निम्न में से कौन सी अदिश राशि है, लेकिन नहीं, क्या बोला, निम्न में से कौन सी सदिश राशि नहीं है। तो हम एक एक करके देखते हैं। स्पीड से शुरू करते हैं। स्पीड इज इक्वल टू हो जाता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, जिसमें हमको पता है कि हमारा डिस्टेंस जो है वो क्या है, अदिश राशि है। नेक्स्ट है velocity. Velocity is equal to क्या हो जाता है आपका डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, विस्थापन। पर्टिकुलर डिस्टेंस मतलब पर्टिकुलर डायरेक्शन में, किसी निश्चित दिशा में हम जब कोई दूरी तय करते हैं तो आपका वो कहलाता है डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट तो हो गया सदिश राशि, वेलोसिटी भी हो गया सदिश राशि, और स्पीड हमें पता है अदिश राशि तो हम तो टिक कर सकते हैं, लेकिन टॉर्क भी हम समझ लें क्या है। टॉर्क भी क्या होता है, किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में जब हम किसी चीज को रोटेट करते हैं तो डायरेक्शन में हम उसको यदि किसी रोटेट करते हैं that is called as torque. तो देखो टॉर्क में भी डायरेक्शन मेंशन हो गया, वेलोसिटी में भी, डिस्प्लेसमेंट में भी। तो हमारा जो अदिश राशि का उदाहरण होगा यहाँ पर के वो क्या हो जाएगा, स्पीड हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या है, स्पीड। देखो SSC chsl 2014 में क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है the dimensional formula for universal constant. सार्वभौमिक स्थिरांक जो है हमारा, उसका आयामी सूत्र क्या है। सार्वभौमिक स्थिरांक क्या है, कैपिटल जी। कैपिटल जी कहां से आता है, जो हमारा फोर्स का फॉर्मूला होता है F is equal to G M one M two by R square. तो यहां से यदि मैं कैपिटल जी की वैल्यू निकालूं तो F into R square upon M one M two बन जाएगा। अब हम इससे क्या कर सकते हैं, हम इससे डायमेंशनल फॉर्मूला निकाल सकते हैं। तो चलिए निकाल लेते हैं। कैपिटल जी का यदि फॉर्मूला निकालें तो फोर्स का क्या हो जाता है, बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण m इंटू ए। तो इससे हो जाता है M L T minus two, ये हो जाता है हमारा बल का आयामी सूत्र। और आर स्क्वायर है यानी कि रेडियस का स्क्वायर, यानी कहना चाहिए लेंथ, पर्टिकुलर लेंथ है तो लेंथ का स्क्वायर यानी एल का स्क्वायर हो गया। नीचे जाएंगे M one into M two यानी मास इंटू मास, तो मास का स्क्वायर। तो यहां से हम देखते हैं G is equal to M ऊपर जाएगा, M inverse L cube T minus two, T to the power minus two हमारा आ गया आयामी सूत्र। तो कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है आपका, सेकेंड ऑप्शन मैच हो रहा है बी। ठीक है, ये बा नंबर हमारा क्या हो रहा है, मैच हो रहा है, आयामी सूत्र आ गया। समझ आया? ठीक है, फॉर्मूला पता हो बड़ी आसानी से निकल जाएगा, कुछ भी याद नहीं करना। F is equal to G M one M two by R square. Capital G हमारा क्या है, सार्वभौमिक स्थिरांक। ठीक है, उस सार्वभौमिक स्थिरांक का हमें निकालना है आयामी सूत्र। तो आयामी सूत्र निकालने के लिए हमने क्या किया, उसको कन्वर्ट कर दिया और इसमें से हमको इसका सारा क्या है फॉर्मूले का पता ही है कि कैसे कैसे हम आयामी सूत्र लिखते हैं, इजी टर्म में हमने कन्वर्ट कर दिया और आसानी से क्या किए, निकाल लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा third number question, a light year is a unit of. कब पूछा गया है, SSC कांस्टेबल में पूछा गया है 2012 में क्वेश्चन। ठीक है, लाइट ईयर किसकी यूनिट है, यानी कि प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है। प्रकाश वर्ष क्या होता है, प्रकाश द्वारा निर्वात में एक वर्ष में जो तय की गई दूरी होती है वही आपकी कहलाती है लाइट ईयर या कहें प्रकाश वर्ष। अब ये प्रकाश वर्ष को जब हमने कहा पर्टिक मतलब तय की गई दूरी, ठीक है, निर्वात में, तो दूरी क्या हो गया, ये किसकी यूनिट हो जाएगी, डिस्टेंस की। टाइम की होगी नहीं, स्पीड ऑफ लाइट की होगी नहीं, इंटेंसिटी ऑफ लाइट की नहीं। वैसे भी बहुत कॉमन क्वेश्चन है ये हमारे साइंस का कि हमारा जो लाइट ईयर है वो डिस्टेंस मेजरमेंट की क्या है, एक यूनिट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, question number four, one micron is equal to, एक माइक्रॉन किसके बराबर होता है। मिलीमीटर में चारों ऑप्शन दिए हुए हैं। हमारा जो है one millimetre is equal to कितना होता है, वन थाउजेंड माइक्रॉन होता है। कितना होता है, वन थाउजेंड माइक्रॉन। यहाँ क्या पूछा गया है, माइक्रॉन में पूछा गया है, तो आप इधर ले आएंगे तो वन माइक्रॉन आपका कितना वैल्यू आ जाएगा, one micron is equal to ten to the power minus three millimetre, या इसी को कहें zero point zero zero one millimetre. तो अपना कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आंसर। क्लियर हुआ? ये याद रखना है हमको कि one millimetre is equal to कितना होता है, वन थाउजेंड माइक्रॉन होता है। ये पता है तो हमने निकाल लिया।
क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे देखते हैं। Question number 5, decibel is a term connected with. Decibel किससे जुड़ा हुआ शब्द है? हवा से जुड़ा हुआ है, पानी से, साउंड ध्वनि से या सॉइल से? भाई हम सबको पता है ध्वनि का जो मात्रक है, ध्वनि का जो यूनिट है वो क्या होता है? ध्वनि का यूनिट ही डेसिबल है। तो हम कौन सा टिक कर देंगे? आंसर सी, ध्वनि हमारा क्या हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन 5 क्लियर। देखो SSC एमटीएस 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है, कितना इजी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखते हैं। The SI unit of electric charge. हमारा इलेक्ट्रिक चार्ज का एसआई यूनिट या एसआई इकाई क्या है? एसआई इकाई है हमारी क्या? कूलॉम। कूलॉम ही हमारी एसआई यूनिट है किसकी? चार्ज की। क्योंकि पहला ऑप्शन एम्पियर तो करंट का है, ठीक है, करंट की यूनिट, करंट को हम किसमें मेजर करते हैं? एम्पियर में मेजर करते हैं। टेम्परेचर को हम केल्विन में मेजर करते हैं, ठीक है। ईएसयू जो होता है हमारा वो इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज ऑफ यूनिट हो जाता है। तो हमारा नेक्स्ट क्या बच गया? कूलॉम। अब थोड़ा सा ये तो क्लियर हो गया कि अपना आंसर है कूलॉम। ये ईएसयू एक नया टर्म है, ये हम देख लेते हैं। देखो दो चीजें होती हैं, एक होती है ईएसयू, एक होता है ईएमयू। ईएसयू का जो फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट ऑफ चार्ज होता है, electrostatic unit of charge. And EMU का मतलब होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट ऑफ चार्ज, ठीक है। अब ये जो ईएसयू होता है, ईएसयू को हम स्टेट कूलॉम में मेजर करते हैं, किसमें? स्टेट कूलॉम्ब में। और जो हमारा ईएमयू होता है इसको हम एब कूलॉम्ब में मेजर करते हैं, ठीक है। तो ये हमारी ईएससी, ईएसयू जो हुई ये एसआई यूनिट नहीं हुई। अब ये जो 1 ईएसयू होता है आपका, नेक्स्ट जनरल नॉलेज की बात है, रख लो, नेक्स्ट टाइम पूछ सकता है क्वेश्चन। 1 ईएसयू जो होता है हमारा वो होता है 3.33 into ten to the power minus ten coulomb, ठीक है। एंड जो 1 ईएमयू होता है हमारा वो होता है 10 कूलॉम, ठीक है। तो ये भी हमारा पूछ सकता है नेक्स्ट किसी पेपर में, तो ये भी हम देख लेंगे। तो इस क्वेश्चन में क्लियर हुआ कि एसआई यूनिट हमारी, जो हमारी चार्ज की एसआई यूनिट है वो क्या है, कूलॉम्स। और बाकी ऑप्शंस भी हमने क्या कर दिए, क्लियर कर दिए। देखिए SSC CHSL 2010 में पूछा गया था। ये भी बढ़िया मस्त एकदम इजी क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। Kilowatt hour is the unit of, सभी को पता है kilowatt hour is the unit of energy, ठीक है। किलोवाट आवर का मतलब है पर आवर, प्रति घंटा कितने किलोवाट की एनर्जी यूज की जा रही है, कंजप्शन किया जा रहा है, that is called as 1 kilowatt hour, यानी कि प्रति घंटा हम कितना किलोवाट यूज कर लेते हैं एनर्जी, वो आपका क्या, इसलिए क्या हो जाएगा, ये किलोवाट आवर हमारा एनर्जी का यूनिट है, हमको भी पता है, ठीक है। पावर का होता है वॉट, फोर्स का होता है न्यूटन। तो ये हमारा क्लियर हो गया कि किलोवाट आवर की जो है वो किसकी इकाई है, ऊर्जा की। SSC स्टेनोग्राफर 2010 का पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़े, ये भी इजी था। इसमें एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन क्या बन सकता है, बन सकता है आपका कि 1 हार्स पावर कितना होता है। 1 horse power HP is equal to होता है 746 वॉट। ये क्वेश्चन भी पूछता है कई बार, ठीक है, तो ये भी अपन ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। Noise is measured in what, किसका यूनिट है, what is the unit measurement used for power. Power की जो यूनिट होती है वो होती है वॉट। रेम क्या होता है, ये नई चीज है। ये रेम जो होता है it is the unit of the radiation. Radiation का मेजरमेंट करने के लिए हम रेम यूज करते हैं, ठीक है। सेंटीग्रेड तो पता है सभी को, टेम्परेचर, तो क्या बच गया हमारा डेसिबल। ऑप्शन एलिमिनेशन से भी हम देख सकते हैं यदि हमको आंसर नहीं पता है तो। कब पूछा गया है, SSC cgl 2010 का क्वेश्चन था ये। हमने देख लिया कि नॉइस को हम किसमें मेजर करते हैं, डेसिबल में मेजर करते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि a kilowatt hour is unit किसका होगा। भाई हमारी अभी हमने देखा किलोवाट का पूछा गया है, SSC सीपीओ के पेपर में 2008 का क्वेश्चन है ये फिर से कि किलोवाट आवर जो है किसकी यूनिट है, पावर की वॉट होती है, चार्ज की कूलॉम्ब होती है, करंट की एम्पियर होती है, पता है। तो भाई किसकी यूनिट हो गई, एनर्जी की, ठीक है। ऊर्जा की इकाई क्या हो गई, 1 किलोवाट घंटा, ठीक है, 1 किलोवाट आवर। नेक्स्ट है therm is the unit of, therm किसकी, ये भाई नया टर्म है, ठीक है। ये जो थर्म है ये किसकी यूनिट होती है, पावर की यूनिट होती है वॉट, देखते जाना, ठीक है ना। लाइट हो गया, ये भी एलिमिनेट हुआ, डिस्टेंस भी एलिमिनेट हुआ, मीटर, हमारा क्या बच गया, हीट। हीट जो है हमारा नॉन एसआई, ध्यान रखेंगे कि ऊष्मा की non SI unit, non SI यानी कि एसआई नहीं है, क्या है, थर्म है। थर्म मेजरमेंट के लिए यूज किया जाता है ऊष्मा के मापन के लिए। 1 थर्म इज इक्वल टू होता है 1 थर्म is equal to होता है वन लाख, ठीक है, वन लाख बीटीएस। हालांकि आएगा नहीं पर पूछ सकता है ब्रिटिश क्या होता है। One therm is equal to one BTS होता है, ब्रिटिश थर्मल यूनिट बीटीयू, ठीक है, वन, वन लाख बीटीयू। तो हम क्या बोलेंगे कि वन थर्म इज इक्वल टू हमारा वन लाख बीटीयू होता है, ठीक है। पूछ भी सकता है, एक रिलेशन है इन दोनों के बीच में, ठीक है। BTU is also use for the measurement of heat, ठीक है। तो ये हमने देखा है कि जो हमारी थर्म है वो किसको मेजरमेंट करने के लिए यूज किया जाता है, ऊष्मा मापन, मापन करने के लिए। क्लियर हुआ? SSC के देखो 2007 में पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट है हमारा a light year is a measure of, एक प्रकाश वर्ष किसका मापन है? भाई स्पीड का है नहीं, स्पीड का क्या नहीं, मीटर पर सेकेंड, वेलोसिटी का मीटर पर सेकेंड, डिस्टेंस का मीटर, क्या बच गया हमारा टाइम, ठीक है। अब टाइम का क्या होता है, सेकंड। एक बात बताओ, अभी अभी हमने पढ़ा था कि हमारा प्रकाश वर्ष जो है प्रकाश द्वारा निर्वात में, वैक्यूम में जो डिस्टेंस ट्रैवल करता है वो वही कहलाता है प्रकाश वर्ष। तो डिस्टेंस ट्रैवल यानी कि डिस्टेंस तो मतलब ही हो गया ना कि दूरी, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, अगेन पूछा गया, देखो SSC chsl में पूछा है ये 2008 में, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, C number option, a light year is a measure of distance या दूरी बोलेंगे। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि नेक्स्ट क्वेश्चन है knot is a measure of, knot किसके लिए यूज किया जाता है, नॉट किस चीज की ना, जो हमारी गांठ है वो किस चीज की इकाई है। लेंथ ऑप्शन है, टेम्परेचर है, एनर्जी है, पावर है। ऑप्शन एलिमिनेशन से जाएंगे तो अपना क्लियर हो जाएगा कि भाई टेम्परेचर का हो जाता है केल्विन, एनर्जी का हो जाता है किलोवाट आवर, पावर का हो जाता है वॉट, तो अपना बच गया लेंथ। लेकिन कैसे, बहुत मतलब प्रीवियस ईयर में क्या होता है, बहुत पहले क्या किया जाता था, जो शिप होती है ना हमारी जहाज, उसमें क्या होता था, उसकी स्पीड मेजरमेंट करने के लिए ना हम एक ऐसा रस्सी होती थी बड़ी लंबी, उसमें हम पर्टिकुलर डिस्टेंस में नॉट बांध करके रखते थे, गांठें बांध करके रखते थे, उनको फेंकते थे और उसके थ्रू हम क्या करते थे, शिप की स्पीड मेजरमेंट किया करते थे। उन्हीं से आया है, उसी चीज से ये क्वेश्चन बना है भाई कि नॉट जो है वो क्या मेजर करता है, लंबाई मेजर करता है। 2005 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, question number 15, decibel is the unit of. देखो कितने बार पूछा गया है decibel is the unit of. SSC CGL 2005 में फिर से क्वेश्चन बना कि जो आपका यूनिट है डेसिबल किसका है। तो चलिए देख लेते हैं, स्पीड ऑफ लाइट नहीं है, इंटेंसिटी ऑफ हीट नहीं है, इंटेंसिटी ऑफ साउंड यस, हमारा ऑप्शन हो जाएगा सी, रेडियो वेव फ्रीक्वेंसी नहीं है।
कंप्लीट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन 16 कहता है the dimension of which of the following is the same as that of impulse. फिर से आयामी सूत्र की बात आई, तो चलिए हम देख लेते हैं कि भाई हमारा वॉल्यूम का मतलब इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका आयामी सूत्र आवेग के समान है। पहले तो पता हो कि आवेग जो होता है हमारा इंपल्स इज इक्वल टू होता है फोर्स इनटू टाइम। तो फोर्स इनटू टाइम पहले हम इसका निकाल लें, फिर हम इन चारों में से देखते हैं कि किससे मैच करता है। तो फोर्स का हो जाता है M L T minus two, ठीक है, इंटू टाइम हो जाएगा टी, तो ये बन जाएगा M L T T to the power minus one. तो ये यही सेम किसका होता है इन चारों में से, चलिए देख लेते हैं। देखो वॉल्यूम का तो होगा नहीं, नो डाउट, इतना तो सभी को समझ आ रहा है, ठीक है। वॉल्यूम इज इक्वल टू कितना हो जाता है आपका, घनत्व बराबर हो जाता है द्रव्यमान बट सॉरी ये आयतन है तो आयतन का हो जाएगा L to the power three, ठीक है। वॉल्यूम आयतन मैच कर रहा है नहीं। नेक्स्ट है मोमेंटम, संवेग बराबर क्या हो जाता है आपका, द्रव्यमान गुणे वेग। द्रव्यमान गुणे वेग का मतलब है m इंटू we. अब m का कितना होता है, कैपिटल एम, v यानी कि वेलोसिटी, वेलोसिटी यानी वेग का हो जाता है L T to the power minus one. अरे भाई ये तो मैच कर गया, ये देखो कर गया, दोनों सेम है, तो अपना आंसर तो क्लियर हो गया कि भाई इसमें पूछा था कि निम्न में से किसके समान है इंपल्स यानी कि आयाम का मतलब कि आवेग का आयामी सूत्र, तो आवेग के समान है, हमने देखा आंसर भी हमारा संवेग के समान है। तो आवेग और संवेग दोनों का ही क्या होगा, आयामी सूत्र, डायमेंशनल फॉर्मूला सेम होता है। SSC एसओ में पूछा गया था 1997 में ये क्वेश्चन, ठीक है। अब नेक्स्ट हम निकालना भी चाहें तो निकाल सकते हैं टॉर्क एंड वर्क का, लेकिन सेम नहीं आता है, ठीक है। तो ये भी क्लियर हो गया। चलिए आगे देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which among the following is the fundamental quantity, मूल राशि कौन सी है। फिर से क्वेश्चन बना देखिए, निम्नलिखित में से कौन मूलभूत मात्रा है या राशि है। अब बताओ आयतन तो हो नहीं सकती भाई, क्योंकि आयतन होता है L into B into H, पता है तीन ठो आ गई इसमें मूल राशि है, ठीक है। समय तो है मूल राशि, हमने पढ़ा है सेवन फंडामेंटल में। क्या वेग है? नहीं, वेग बराबर क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय, वैसे वेग बराबर हो जाता है आपका विस्थापन बटे समय, क्या हो जाता है विस्थापन बटे समय। तो ये भी हमारी एक डिराइव्ड क्वांटिटी है। बल बराबर हो जाता है द्रव्यमान गुणे त्वरण, तो ये भी हमारी एक क्या हो गई, व्युत्पन्न राशि हो गई। तो क्या बच गया हमारा आंसर, हमारा बच गया टाइम, तो आंसर है आपका बी। ये कब पूछा गया था, एसओ में फिर से 1997 में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो जितना मैंने पढ़ाया था पुराने वीडियोस में उतने में से ही लगभग चीजें कवर हो रही हैं, आप देख रहे हो, ठीक है।
यदि आपने लेक्चर्स अच्छे से पढ़ लिया है तो क्वेश्चन क्लियर ही हो जाएंगे, डैम श्योर। ये 17 क्वेश्चन दिखा के हमने ये देखा कि हमने जो पढ़ा है वो हमारा क्लियर है। अब यूनिट एंड मेजरमेंट से कोई भी क्वेश्चन पूछे हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में तो हम इजिली कर लेंगे, चाहे वो Railway का पेपर हो चाहे वो SSC का पेपर हो, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट लेक्चर में मैं और भी एमसीक्यूज के साथ आऊंगी, ठीक है। तब तक के लिए आप लोग घर में रहिए, बढ़िया से पढ़ाई करिए। Thank you class.